हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम देखेंगे step by Step घर पे क्लीनअप कैसे करें। मैं नेचुरल चीज़ों के साथ आपको घर पे क्लीनअप करना बताऊंगी जो
आपके किचन में ही अवेलेबल है। तो आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को फुल देखना है। तो चलिए देख लेते हैं मैंने किस तरह से क्लीनअप किया है। तो
फर्स्ट स्टेप आती है क्लींजिंग की। जो क्लींजिंग के लिए मैं ले रही हूँ दही। दही एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हर स्किन पर सूट करता है, जो हमारे स्किन पर जो डाइट जमा हो जाती है ना उसको रिमूव करता है। साथ ही आपके पोर्स को डीप क्लीनअप करता है। क्लींजिंग का मतलब होता है पोर्स को डीप क्लीनिंग करना।
सो ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन कर देगा। अगर आपको दही बिल्कुल भी सूट नहीं करता है ना तो आप इस तरह से एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं, raw milk भी ले सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छे क्लींजिंग का काम करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से हमारी स्किन को क्लीन कर देते हैं।
इसकी हमें फेस के ऊपर एक से दो मिनट तक अच्छे से मसाज करनी होती है, जिससे ये हमारी डेड स्किन को अच्छे से रिमूव कर देता है बहुत ही अच्छे तरीके से। मेरे यहाँ पे टू मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं ये रुमाल की हेल्प से अच्छे से फेस को क्लीन कर लूँगी। आप किसी भी टिश्यू की हेल्प से या रुमाल की हेल्प से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं अपने फेस को। तो अब सेकंड स्टेप आती है स्क्रबिंग की। स्क्रब के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ ओट्स। ओट्स आपको कहीं भी मिल जाएगा ईजिली। आपको सिंपल ओट्स लेना है। ये ऑल टाइप स्किन के लिए मैंने यहाँ पे टू स्पून ओट्स लिया है, देख सकते हैं आप। अब मैं इसमें नॉर्मल वाटर ऐड करूँगी। देख सकते हैं आपको कहीं भी इजीली मिल जाएगा, आप इस तरह से ले सकते हैं। और इसमें मैं नॉर्मल वाटर ऐड कर रही हूँ। ओट्स बहुत जल्दी सोगी हो जाता है और इसके अंदर से वाइट मिल्की सा वाटर निकलता है। तो देख सकते हैं ये ऑल स्किन टाइप के लिए है, बहुत ही अच्छा है। आप किसी भी स्किन के ऊपर बहुत ही स्मूथली इसे स्क्रब कर सकते हैं। ऑल ऑयली स्किन के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। स्क्रबिंग के लिए ओट्स बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर ओट्स आपको सूट नहीं करे, अगर आपको ओट्स कहीं पर अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह राइस फ्लोर भी ले सकते हैं, रवा सूजी का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप इनका यूज कर रहे हो ना तो आप सेंसिटिव स्किन पर आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, आप ओट्स का ही यूज कर सकते हैं। हमें ध्यान रहे, हमें नेक को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और फिंगर टिप्स की हेल्प से स्क्रब करना है। और अगर आपके white heads and black heads है तो आप स्टीम भी ले सकते हैं। स्टीम लेने के बाद ना आप उन पार्ट्स के ऊपर दोबारा से स्क्रब कर सकते हैं। हमें स्क्रब टू से थ्री मिनट के लिए करनी होती है। अगर आपके डेड स्किन वाइट हेड्स ज़्यादा है तो आप इसे फोर मिनट के लिए भी कर सकते हैं अच्छे से। एंड बहुत ही अच्छे से स्मूथली हैंड चलाने होते हैं हमें और फिंगर टिप्स से ही हमें स्क्रबिंग करनी होती है। फेशियल और क्लीनअप में सबसे बड़ा डिफरेंट यह है कि फेशियल में हम क्रीम यूज करते हैं और क्लीनअप में थ्री स्टेप होती है।
फर्स्ट स्टेप होती है क्लींजिंग, सेकेंड स्टेप होती है स्क्रब एंड थर्ड स्टेप होती है पैक। तो आप इस क्लीनअप को आप इस सप्ताह में एक बार ज़रूर यूज करें। अगर आप ऐसा कर, करोगे ना तो आपको फेशियल कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बार बार पार्लर में नहीं जाना पड़ेगा और आपकी जितनी भी स्किन पर जितनी भी प्रॉब्लम है वो सब धीरे धीरे सॉल्व होने लगेगी। तो आपको सप्ताह में एक बार ज़रूर से क्लीनअप करना है। बहुत ही आप इस तरह से घर में बनी हुई चीज़ों से ही आप क्लीनअप कर सकते हो बहुत ही आसानी से। आप नेचुरल चीज़ों के साथ ही क्लीनअप कर सकते हैं, इनका ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। ये हमारी स्किन को आसानी से सूट कर जाती है। जैसे हम खाने में यूज लेते हैं वैसे ही हम, हम अपनी स्किन के ऊपर भी इनको यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप अपनी रसोई के अंदर ही इन चीज़ों को देख के आप यूज कर सकते हैं। तो आपको मार्केट से ज़्यादा सामान लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, फालतू पैसे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस तरह से क्लीन अप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पे मेरा स्क्रबिंग हो चुका है। अब बारी आती है face pack की। ये face pack मैंने बनाया है, मैंने दो चम्मच लिया है बेसन। अब इसमें ऐड कर रही हूँ टर्मेरिक एंड दो चम्मच लिया है मैंने दही। अब यूज करूँगी आधा टमाटर का रस। अगर आपको टोमेटो सूट नहीं करता है ना तो आप lemon juice भी ले सकते हैं इसकी जगह। तो अब मैं इन सबको मिक्स कर लूँगी अच्छे से और एक पेस्ट बना लूँगी। इस तरह से आप कोई भी face pack बना सकते हैं। इनके अंदर आप और भी कुछ ऐड कर सकते हैं और अच्छा सा face pack बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर बना लिया है। अब मैं इसे फिंगर टिप्स की हेल्प से अच्छे से अप्लाई कर लूँगी पूरे फेस के ऊपर। ये face pack हमारी स्किन पर जितनी भी टैनिंग है उसको रिमूव करेगा, ये हमारे स्किन को मॉइस्चराइजर करेगा एंड हमारी स्किन को ब्राइट एंड बहुत ही अच्छा ग्लोई डूई सा बना देगा। एंड जो इसमें टर्मेरिक है तो ये टर्मेरिक का काम होता है एक्ने पिंपल्स को रोकना, तो ये एक्ने पिंपल्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आप इस तरह का face pack यूज कर सकते हैं। आप इसे सप्ताह में एक बार ज़रूर यूज करें तो आपको धीरे धीरे अपने फेस की जितनी भी प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी। आप इस पैक को नेक पे भी अप्लाई करेंगे, नेक को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। मैंने अच्छे से नेक पे एंड फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसे पंद्रह मिनट तक छोड़ दूँगी। पंद्रह मिनट के बाद देख सकते हैं अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब मैं इसे रिमूव कर लूँगी। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रिमूव कर लिया है। तो आप लोगों के लिए वीडियो कैसा रहा गाइस, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना एंड बेल आइकन को प्रेस करना है। देख सकता है मेरा फेस कितना ग्लोई डूई सा लग रहा है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you for watching, bye.